हेलो एंड welcome. और आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है heap sort programming in C. तो इससे पहले वाली वीडियो में हमने सब कुछ पढ़ लिया है, हीप सॉर्ट की एल्गोरिथम देखी, और मैं कुछ भी नहीं करने वाला हूं यहाँ पे, सिर्फ उसी एल्गोरिथम को जो हमने पिछली वाली वीडियो में बनाई है उसको मैंने एक एक लाइन आपको एक एक लाइन क्रिस्टल क्लियर कर दी है। कुछ भी नहीं किया मैं यहाँ पे, बस उसी एल्गो को उठाऊंगा, प्रोग्राम में फिट कर दूंगा। तो अगर आप ये एक्सपेक्ट करें कि यहाँ पे मैं आपको कुछ समझाने वाला हूं तो मैं बिल्कुल नहीं समझाऊंगा, मैं ऑलरेडी पिछली वीडियो में समझा चुका हूं और वो वीडियो पैंतीस मिनट थर्टी फाइव मिनट की बन गई। तो वो थर्टी फाइव मिनट की वीडियो अपने आप में बहुत बड़ी वीडियो है, तो इसके अलावा मुझे समझाने की कोई जरूरत नहीं है। तो आप पहले वो एल्गो देख लें, और यहां पे जब आप सी प्रोग्राम पढ़ने आएंगे तो मुश्किल से आपको पांच मिनट में, शायद पांच मिनट ज्यादा ही बोल रहा हूं, पांच मिनट में आपको हीप सॉर्ट का प्रोग्राम समझ में आ जाएगा। फाइन, तो let's start with program of heap sort. तो सबसे पहले हमने यहां पे आते हैं। अब आ, क्या है कि यहाँ पे हमने MaxHeapify हमने वहां पे देखे थे, हमने तीन फंक्शन यूज किए थे, MaxHeapify, build max heap और हीप सॉर्ट। तो सबसे पहले हम MaxHeapify पे काम करते हैं या Build Max Heap पे काम करते हैं, जिसको हमने मैक्स हीप बोला है। एक हमारा MaxHeapify है, ठीक है, ये हमें पता ही है। अच्छा, लेकिन सबसे पहले शुरुआत कहां से हो? तो शुरुआत होगी भैया यहां से, ए, ये है शुरुआत। तो मेन के अंदर आए हम, मेन के अंदर हमने एक एरे बनाया, टेन साइज का बना लिया, ठीक है। और हमने क्या किया, मैंने कहा भाई enter the array element, array element डालो। तो हमने यहाँ पे वन से लेकर लेस देन टेन मतलब नौ एलिमेंट डलवाए। तो हमने नौ एलिमेंट किया है, six, fourteen, three, twenty six, eight, eighteen, twenty one, nine और फाइव डलवा लिया ना, ठीक है। तो ये हमने कर एंटर करवा लिया। अब हमने मैक्स हीप नाम के फंक्शन को कॉल किया, ठीक है। अब मैंने मैक्स हीप नाम के फंक्शन को कॉल किया और मैंने कहा कि मैक्स हीप, उसने बोला हाँ जी। मैंने कहा मैं तुम्हें कॉल कर रहा हूँ एरे देकर, वन देकर और नाइन देकर। अब वो यहां से कहां जाएगा, मैक्स हीप नाम वाले फंक्शन के पास जाएगा। अब वो मैक्स हीप वाले नाम के फंक्शन के पास गया, ओके फाइन। अब वो मैक्स हीप वाले नाम के फंक्शन के पास गया और उसने क्या किया, एक मिनट में आपको एक चीज और कंफर्म कर लूं, यहाँ पे मैंने कहीं मैक्स हीप पे कॉल तो नहीं किया, नहीं किया, ठीक है। तो अब मैंने सीधे सबसे पहले आपको पता, ध्यान से देखो मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं कि सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, हीप सॉर्ट करने से पहले सबसे पहले मैक्स हीप बनाते हैं, हीप सॉर्ट से पहले सबसे पहले मैक्स हीप। तो सबसे पहले मैंने मैक्स हीप को कॉल किया, मैंने कहा मैक्स हीप, उसने बोला यस, मैंने बोला मैं तुम्हें कॉल कर रहा हूं एंड मैंने तुम्हें एरे दे दिया, उसने बोला यस, मैंने स्टार्टिंग वैल्यू दे दी वन और मैंने तुम्हें लास्ट की वैल्यू दे दी नाइन। तो उसने बोला ठीक है, मैं यहाँ वैल्यू डाल दे रहा हूँ six, fourteen, three, twenty six, eight, eighteen, twenty one, nine और फाइव, उसको मैंने दे दिया, मैंने ये पास कर दिया। उसने बोला ठीक है। उसने बोला मैं कहां से शुरू करूंगा, मैं आपको पहले ही समझा चुका हूं कहां से शुरू करेगा, लेंथ बाई टू से। तो लेंथ कितनी है हमारी नाइन, नाइन बाई टू कितना हो गया four, four point five, that is four. कब तक चलेगा, उल्टा चलेगा, बिगनिंग से बड़ा बराबर, तो बिगनिंग हमारी कितनी है वन, तो फोर से लेकर वन तक चलेगा और आई को एक घटाता रहेगा। और हर बार किसको कॉल करेगा, MaxHeapify को कॉल करेगा, एरे देगा, आई की वैल्यू देगा और एंड और एरे देगा, आई की वैल्यू देगा और एंड देगा, एंड मतलब साइज, साइज देगा, क्या साइज है। तो ध्यान से देखो भाई, अब देखो साइज हमारा ये ट्री बना लेता हूं ना मैं, सिक्स ये बना लिया मैंने, फोर्टीन, क्या ये मैक्स हीप है? नहीं, अभी तो ये सिर्फ प्रॉपर सिंपल एरे है। पहले मैं इसका कंप्लीट बाइनरी ट्री बना लूं, छब्बीस, ये हो गया आठ, ये हो गया अट्ठारह, ये इक्कीस, ठीक है, ये हो गया नौ, और ये हो गया पांच, ठीक है। अब सबसे पहले देखो मैंने एरे पास किया इसको, एफ, एफ क्या है, एफ हमारा एक वेरिएबल है, तो आई की वैल्यू एफ में आ गई, एफ आई की वैल्यू कितनी है, सबसे पहले फोर से चलेगा, साइज कितना नाइन आ गया। अब मैंने मैक्स में डाला एफ, मैंने बोला मैक्स एफ हो जाओ, एफ कितना है, एफ है हमारा फोर, तो हमने मैक्स में फोर डाल दिया, तो मैक्स हमारा फोर, that is, मैं यहाँ पे इंडेक्सिंग कर लेता हूँ, uh, ये मैं इंडेक्सिंग कर लेता हूँ, that is one two three four five six seven eight और नाइन। अच्छा मैक्स में डाला एफ, तो मैंने बोला भाई जो फोर्थ है, मैंने बोला भाई तुम ही मैक्स हो, उसने बोला ठीक है जी। एल में डाला एफ इंटू टू, एफ की वैल्यू मैंने बताया था लेफ्ट साइड क्या होता है, वो जो जो आपने वैल्यू पास की उसका टू से मल्टीप्लाई, तो F four into two that is ये लेफ्ट साइड हो गया और ये राइट साइड हो गया, बिल्कुल ठीक है, ये मैं आपको समझा चुका हूँ, मैं समझाऊंगा नहीं, बिल्कुल नहीं टाइम वेस्ट करूंगा। फिर हम क्या चेक करते हैं, क्या एल साइज से छोटा है, बिल्कुल एल जो है एट्थ इंडेक्स पे है और वो नाइन से छोटा है, नाइन हमारा मैक्स साइज कितना है, छोटा है। क्या एरे ऑफ एल मैक्सिमम से बड़ा है, नहीं, ये नाइन है और मैक्सिमम कितना छब्बीस, बड़ा नहीं है, बड़ा नहीं है तो मैक्स में एल डालेंगे ही नहीं। अब इधर आ जाएंगे, हम चेक करेंगे क्या आर हमारा आर हमारा साइज से छोटा है, हाँ छोटा नहीं बराबर तो है। क्या एरे आर मैक्सिमम से बड़ा है, नहीं एरे आर मैक्सिमम से बड़ा नहीं है, तो जब बड़ा नहीं है तो ये भी लाइन एग्जीक्यूट नहीं करेगी। क्या एफ और मैक्स बराबर नहीं है, मैक्स भी चार है और एफ भी बराबर है, बराबर है, तो ये भी लाइन एग्जीक्यूट नहीं करेगी। तो जब ये भी लाइन एग्जीक्यूट नहीं करेगी तो अब क्या करेंगे, जब ये भी लाइन एग्जीक्यूट नहीं करेगी ये तो फंक्शन खत्म ना, तो फंक्शन खत्म तो हम वापस कहाँ जाएंगे, जहां से कॉल आई थी, और यहाँ से कॉल आई थी। अब उसने बोला कि भाई आई की वैल्यू तो मैंने पहले चार ली थी, आई की वैल्यू स्टार्टिंग में उसने चार ली थी, अब उसने आई की वैल्यू तीन लेके कॉल कर दिया। उसने बोला फिर से मैं तुम्हें कॉल कर रहा हूँ, अब आई की वैल्यू मैं तुम्हें तीन दे रहा हूँ, तो आई की वैल्यू उसने तीन दे दी और एंड की वैल्यू तो चेंज नहीं हुई, एंड की वैल्यू तो नाइन की नाइन रही, तो एंड की वैल्यू नाइन हो गई। तो अब उसने फिर से एरे कॉल किया, एफ की वैल्यू अब हो गई तीन और आई की साइज की वैल्यू तो अभी भी नाइन रहेगी, ठीक है। यहाँ तक आपको समझने की जरूरत है। तो यहाँ तक ऑलरेडी, तो अब क्या होगा मैं समझा चुका था आपको पहले ही। तो अब आई आई कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। फिर से क्या हो जाएगा, मैक्स को मैंने इसी को मैक्स मान लिया, ये मैंने मैक्स मान लिया, सबसे पहले तो मैं इसी को एल में डाला F that is two into three, right में डाला ये, तो ये अब ये लेफ्ट हो गया, ये राइट हो गया, ठीक है। अब इसको एल को साइज से कंपेयर किया, क्या एल हमारा साइज से छोटा है? हाँ बिल्कुल, सिक्स्थ जो है हमारा साइज नाइन से छोटा है। क्या एरे का एल मैक्सिमम से बड़ा है? हाँ एरे का एल जो है अट्ठारह है, वो मैक्सिमम से बड़ा है, तो बड़ा है तो मैक्सिमम में एल डालो ना, तो मैक्सिमम बोला एल के पास आ गया, ठीक है। अब उसके बाद हमने आर को साइज से कंपेयर किया, आर जो सातवीं पोजीशन पे है वो साइज से छोटा है? हाँ छोटा है। और क्या एरे ऑफ आर मैक्सिमम से बड़ा है? हाँ एरे और आर जो है वो मैक्सिमम से भी बड़ा है, तो फिर मैक्सिमम में आर डालो ना, तो मैक्सिमम में मैंने यहाँ पे एल था, ये मैक्सिमम ये हो गया। अब चेक करो क्या एफ और मैक्सिमम बराबर नहीं है? हाँ बिल्कुल ठीक है, एफ और मैक्सिमम जो है वो बराबर नहीं है। क्यों? क्योंकि एफ में क्या था थ्री, एफ में था थ्री, ये एफ था हमारा, ये बराबर नहीं है, तो बराबर नहीं है तो इंटरचेंज करो ना, फिर ये ना स्वैप करो, देखो ये स्वैप कर रहे, टी में डाला एफ, एफ में डाला टी, तो इंटरचेंज करेंगे तो इक्कीस यहाँ पे आ गया और तीन हमारा यहाँ पे आ गया। क्लियर है आपको? तीन हमारा यहाँ पे आ गया, ठीक है, तीन हमारा यहाँ पे आ गया। और उसके बाद क्या होगा, जब तीन हमारा यहाँ पे आ गया, उसके बाद हम लोग फिर से मैंने बताया था MaxHeapify को कॉल करेंगे, और अब किसके लिए, ए के लिए मैक्स, जो मैक्स है वो आई बन जाएगा। मैक्स कितना है अब समय आर, आर मैक्स कितना सेवंथ पोजीशन पे और साइज कितना नाइन, तो ये फिर से जाएगा और ये कॉल करेगा अब किसके लिए, तो मैंने बताया था आपको एरे के लिए मैक्स की एफ की वैल्यू हो गई सेवन और आर की वैल्यू, साइज की वैल्यू हो गई नाइन। लेकिन यहाँ पे आके ये कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी क्योंकि लेफ्ट जो है सेवन इंटू टू फोर्टीन और फोर्टीन पोजीशन पे तो हमारा कुछ है ही नहीं, तो यहाँ पे ये कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी, तो ये बिल्कुल नहीं चलेगा। फाइन, फिर उसके बाद वो ऊपर जाएगा, अब आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू, तो फिर आई यहाँ पे हो जाएगा, आई की वैल्यू टू हो जाएगी, that is F की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू, तो फिर से वो ऐसे ऐसे करना शुरू करेगा और क्या होगा वो उसको MaxHeapify करेगा। तो मैं MaxHeapify कर देता हूं, मुझे यहाँ पे एल्गोरिथम चलाने की जरूरत नहीं है जो मैं आप ऑलरेडी चला चुका हूं। फाइन, तो मैं MaxHeapify इसको कर देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए कि MaxHeapify कैसे होगा। तो मैं इसको MaxHeapify एक बारी, तो जब ये ऐसे चलता रहेगा तो एक बारी क्या, जब चलने के बाद क्या होगा, ये MaxHeapify हो जाएगा। तो जब ये MaxHeapify हो जाएगा तो क्या होगा, जब इसका सारा काम खत्म हो जाएगा तो कहां जाएगा, जहां से कॉल आई थी। अब वहां कहां, जहां से कॉल आई थी वो यहां जाएगा। तो मीन वाइल मैं MaxHeapify कर दे रहा हूं, वो यहां पे आएगा, यहां से कॉल आई थी, उसने बोला भाई तुम्हारा काम खत्म। अब इसके बाद हीप सॉर्ट कॉल होना है, लेकिन हीप सॉर्ट से पहले MaxHeapify हो जाना चाहिए ना, तो पहले मैं MaxHeapify कर दूं। तो सिक्स फोर्टीन, पहले मैं MaxHeapify करूंगा, थ्री अभी किया नहीं मैंने, पिछली वाली एल्गोरिथम चला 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 के कर देता हूं, twenty six eight twenty six six fourteen three twenty six eight eighteen, ये हो गया ट्वेंटी वन, ये हो गया नाइन और ये हो गया फाइव। फाइन, तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले ये इससे आई यहाँ पे होगा ना, फोर्थ पोजीशन पे होगा, इससे से कंपेयर कर कोई चेंज नहीं होगा, यहाँ पे आई आएगा तो ट्वेंटी वन यहाँ पे आ जाएगा और थ्री यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आई यहाँ पे आएगा, इससे इससे कंपेयर करेगा तो ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे आ जाएगा और फोर्टीन यहाँ पे आ जाएगा। फोर्टीन यहाँ पे आने से कोई नीचे MaxHeapify बना है तो अब आई कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। आई जब यहाँ पे आ जाएगा इससे इससे कंपेयर होगा तो ट्वेंटी सिक्स ऊपर चला जाएगा और सिक्स नीचे आ जाएगा। अब मैक्स ये हो जाएगा, आई ये हो जाएगा। अब इसमें इसमें मैक्सिमम करेगा तो ये मैक्सिमम है तो फोर्टीन ऊपर आ जाएगा, सिक्स नीचे आ जाएगा, तो ये वाला आई बन जाएगा। एल्गोरिथम मैं चला चुका हूँ, प्रोग्राम सिर्फ समझा रहा हूँ आपको और कुछ नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। अब इनमें इनमें मैक्सिमम क्या है, ये मैक्सिमम, तो नाइन ऊपर आ जाएगा और सिक्स इधर आ जाएगा। तो अब ये मेरा MaxHeapify बन गया, मैक्स हीप बन गया। तो जब मैक्स हीप बन गया तो एरे में भी तो चेंज करोगे ना आप, एरे भी तो चेंज होगा। तो ये हो गया सबसे पहले पोजीशन में आप ट्वेंटी सिक्स, फिर हो गया फोर्टीन, फिर हो गया ट्वेंटी वन, फिर हो गया आपका नाइन एट, फिर हो गया एटीन, फिर हो गया थ्री, फिर हो गया सिक्स और ये हो गया फाइव। तो ये हो गया आपका मैक्स हीप। तो जब ये मैक्स हीप बन गया, ठीक है, तो अब जब मैक्स हीप बन गया तो अब क्या करेंगे, एरे। अब मैं सीधे एरे पे ही चलूंगा। मैंने आपको बताया था क्या करेंगे मैक्स हीप। अब हम किसको कॉल करेंगे, हीप सॉर्ट। मैंने कहा हीप सॉर्ट मैं तुम्हें कॉल कर रहा हूं ए देकर, वो ए क्या है, मैक्स हीप हो चुका है, और नाइन देकर, तो यहाँ पे ए आ गया, that is ये पूरा एरे आ गया, मैक्स हीप वाला आ गया और नाइन आ गया। अब मैंने बताया था ये कैसे चलता है, I is equal to size, size कितना हमारा नाइन, नाइन से लेकर दो, दो तक, तो ये नाइन से चलेगा, ऐसे ऐसे चलना शुरू करेगा और कहां तक जाएगा, यहां तक जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं इसको ट्री बना दूं, पता नहीं मैंने क्यों मिटा दिया उसको, twenty six, I am so sorry, time waste नहीं करना चाहिए था मुझे। ट्वेंटी सिक्स, ये फोर्टीन, ये ट्वेंटी वन, ये नाइन, ये eight, then eighteen, then three, then six, then five. Fine. अब देखो ये यहां से चलेगा, तो सबसे पहले आई की, अब सबसे पहले क्या करेगा देखो, तो जब ये यहां से चलना शुरू किया, that is ये मैं इंडेक्सिंग भी कर दे रहा हूं, इंडेक्सिंग भी आपको करके दिखा दे रहा हूं ताकि आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, आ, आपके लिए सब चीज बिल्कुल आसान बना दे रहा हूँ। ये फर्स्ट इंडेक्स है, ये सेकंड, आप एरे से मैच करा लो, थर्ड इंडेक्स, ये फोर्थ इंडेक्स है, ये फिफ्थ इंडेक्स में ये पड़ा है, सिक्स्थ में ये, सेवन्थ में, एट्थ में ये, ये नाइन पे। जब मैंने इसको क्या दे के कॉल किया, एरे दे के कॉल किया और साइज नाइन दे के कॉल किया, तो उसने लूप चलाया नाइन से लेकर दो तक। तो सबसे पहले इसने नाइन से चलाया, सबसे पहले क्या करेगा, टी ए वन को ए आई के साथ, आई की वैल्यू कितनी है, ए वन को, देखो ये क्या कर रहा है, ये तीन लाइन में क्या कर रहा है, ए वन को ए आई के साथ स्वैप कर दे रहा है। तो जब ए वन को ए आई के साथ स्वैप करोगे तो क्या होगा, पांच यहां पे आ जाएगा और छब्बीस यहां पे आ जाएगा, एरे के अंदर कर रहा हूं। और ट्री में क्या होगा, पांच यहां पे आ जाएगा और लास्ट पोजीशन पे क्या है, छब्बीस यहां पे आ जाएगा। तो और उसके बाद साइज को एक कम कर दो, तो फिर से क्या करो, अब ये करने के बाद MaxHeapify कॉल करो ए के लिए वन के लिए, लेकिन आई माइनस वन कर दो, मतलब साइज को एक कम कर दो। तो ए के लिए कॉल हो रहा है, साइज ए के लिए मैक्स अब MaxHeapify कॉल हो रहा है ए के लिए वन के लिए और आई माइनस वन और आई माइनस वन। तो आई आई की वैल्यू कितनी है, आई की वैल्यू है आपकी आ, मेरे ख्याल से ये गलत लिखा हुआ है, तो आ, आ, यहाँ पे MaxHeapify ये ये नहीं होगा, मैं इसे मिटा दे रहा हूं, I am so sorry for this, ये यहाँ पे नहीं होगा, सिर्फ MaxHeapify कॉल होगा। तो जब ये हो गया, देखो जब यहाँ पे आ गया तो ये पांच के यहाँ पे आने से ना हीप, हीप, मैक्स हीप की प्रॉपर्टी खराब हो गई। तो हम फिर से MaxHeapify को कॉल किया ए और वन के लिए। तो जब हम ए और वन के लिए कॉल करेंगे, देखो इस एल्गोरिथम को कॉल करेंगे, मैं मैं इसी एल्गोरिथम में पीछे जा रहा हूं। तो अब हम इसी एल्गोरिथम को कॉल किया, ए देकर एफ की वैल्यू कितनी दे रहा हूं वन, और साइज, अब यहाँ पे साइज MaxHeapify में साइज भी देना है, इसलिए साइज को एक रिड्यूस किया तो बिल्कुल ठीक चल रहा था, ये गलत नहीं है, I am so sorry, मैं गलती मेरी तरफ से। ए वन और आई माइनस वन, आई की वैल्यू कितनी है नाइन, नाइन माइनस वन कितना एट, तो मैंने एट साइज देके दिया। तो जब वो यहाँ पे जाएगा तो MaxHeapify में ए आएगा, एफ की वैल्यू वन हो जाएगी और साइज कितना हो जाएगा एट, मतलब वो एक साइज कम कर दिया। तो मतलब आप समझ पा रहे हैं, बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल सही है, I am so sorry, बिल्कुल ठीक है। तो इसने एक साइज कम कर दिया, ये मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ, ये मैं मुझे बताने की जरूरत नहीं, इसने एक साइज कम कर दिया और देखो ट्वेंटी सिक्स अपनी पोजीशन पे आ गया। तो अब वो जब MaxHeapify के पास एट गया तो उसके लिए तो बोलेगा भाई मेरे लिए तो इतनी ही ट्री है, ये वाला ट्री का हिस्सा नहीं है। MaxHeapify बोलेगा मेरे लिए तो इतनी ही ट्री है। तो अब फिर वो क्या करेगा, MaxHeapify क्या करता है, ये हो गया आई, ठीक है। अब इसमें इसमें कौन सा मैक्सिमम, ये मैक्सिमम, तो इंटरचेंज कर दो, तो यहाँ पे आ गया इक्कीस और यहाँ पे आ गया पांच, तो जो जो मैक्सिमम है वो आई बन गया। अब इसमें इसमें कंपेयर करो तो ये मैक्सिमम, सब में मैक्सिमम यही है, तो अट्ठारह यहाँ पे आ गया और पांच यहाँ पे आ गया, और ये फिर क्या बन जाएगा आई। तो अब इसके बाद आई या एफ जो भी आप बोलो, इसके नीचे कुछ भी नहीं, लूप रुक जाएगा, हमारी क्या मैक्सिमम बन गया, हाँ बन गया। तो जब इसने जब इसने हमने इसको कॉल किया, तो इसने जब कॉल किया तो इसने MaxHeapify को कॉल किया और MaxHeapify ने ये बना दिया। तो अब एरे में भी तो अपडेट कर दो, पहली पोजीशन पर अब इक्कीस आ गया, दूसरी पोजीशन में 14 है, थर्ड पोजीशन पे 18 आ गया, 18 कर देंगे। फोर्थ पोजीशन पे 9 है, फिफ्थ पे 8 है, बिल्कुल सही है। सिक्स्थ पे 15 हो गया, 15 ही था, 15 था भी इसमें या नहीं, 15 नहीं था, कुछ और था, मैंने कुछ गलत लिख दिया। पाँच पाँच पाँच, ये दिस इज नॉट 15, दिस इज 5, ये 5 हो गया। और थर्ड पोजीशन ये पाँच, थर्ड, तो थर्ड पोजीशन पे थर्ड आ गया, सेवन पोजीशन पे थर्ड आ गया और एट्थ पोजीशन पे सिक्स है, बिल्कुल ठीक है। अब क्या करेंगे, इतना कर दिया इसने, इसको इतना कर दिया, क्या मेरा काम खत्म? नहीं, अभी लूप चलना है ना। लूप की सबसे पहली वैल्यू कितनी थी, 9 से चला था, अब कितना हो जाएगा 8, क्योंकि एक घटेगा अब 8, तो जब 8 से चलेगा तो अब क्या कर रहा है देखो, ए वन को ए एट के साथ स्वैप कर ले रहा है। अब देखो ए वन को ए एट के साथ जब स्वैप करेंगे तो 6 यहां पे आ गया और 21 यहां पे आ गया। देखो अब सेकंड पोजीशन अपनी पोजीशन, सेकंड वैल्यू अपनी, सेकंड लार्जेस्ट अपनी पोजीशन पे आ गया, तो 6 यहां पे आ गया और 21 यहां पे आ गया, देखा आपने, 21 यहां पे आ गया। और फिर हमने MaxHeapify को कॉल किया, ए देकर 1 देकर, लेकिन आई माइनस वन, आई की वैल्यू कितनी हो चुकी थी 8, 8 माइनस 1 7, तो मतलब इसको और घटा लिया, ठीक है। तो फिर वो इसको MaxHeapify करेगा, तो अब मैं समझाऊंगा नहीं, तो ये करता जाएगा और हर तरीके से एलिमेंट अपने पोजीशन पे सॉर्ट हो जाएंगे। इस तरीके से हमारा हीप सॉर्ट काम करेगा। मैं आपसे फिर बोल रहा हूं, अगर आप डायरेक्टली इस एल्गोरिथम को देख रहे हैं, इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, तो आप सीधे उठा के आप मेरा एल्गोरिथम देख लीजिए, जो आपको बिल्कुल क्लियर कर देगा। एट लास्ट मैं आपसे बोलूंगा thank you so much for watching, please like, subscribe and share. Thank you, thank you so much, thank you.